Ram Ram, जय हिंद। कभी भी तुमने किसी भी संत महात्मा को अगर देखा हो, देखा ही होगा, आजकल तो देखा ही होगा यार, इतने अच्छे अच्छे प्रवचन दे रहे हैं। तुम कभी भी किसी भी संत महात्मा को देखो, उनके चेहरे पे एक अलग तरीके का ग्लो होता है। मतलब तुम देखोगे बिल्कुल बिना मेकअप के, किसी भी मेकअप के बिना उनके चेहरे में वो एकदम स्पार्क होता है, समझ रहे हो, एकदम चेहरा इतना शाइनिंग मारता है कि देख के मन खुश हो जाता है, इसे आदमी देखता रहता है बिल्कुल। वो कैसे होता है, एक चीज़ को समझो ना, वो कैसे होता कैसे है, क्योंकि हम लोग तो छत्तीस तरीके के मॉइस्चराइज़र, मॉइस्चराइज़र होता है, मॉइस्चर होता है, हाँ मॉइस्चराइ जो कुछ होता हो, ये मान लो जो भी क्रीम तेल होता है, हम कभी नहीं यूज़ करते, हम सच बता रहे हैं। हमारे पास एक फेस वॉश था, ज़रूर हम बता दें, निविया मेन डेढ़ सौ, एक सौ नब्बे रुपये का लाए थे, उसके अलावा दोबारा हमने ना खरीदा कभी जीवन में, ठीक है। तो जो भी संत महात्मा है उनके चेहरे पे एक अलग तरीके का ग्लो है, वो आ कहाँ से रहा है ग्लो? वो सिर्फ चंदन लगाते हैं, ठीक है, चंदन लगाते हैं या फिर तिलक लगाते हैं, इसके अलावा वो कुछ नहीं करते, उसके बाद भी उनके चेहरे पे ग्लो कैसे आ रहा है, इसी चीज़ को डिकोड करेंगे आज। और आज हम तुम्हारी त्वचा को बनाएंगे सोने जैसी चमकदार। वाह, अच्छा ये लाइन कहीं से हमने मारी हुई है, किसी और की लाइन मारी है कि सोने से चमकदार त्वचा, बाकी कंटेंट अपना, ये लाइन किसी और की है, ठीक है। सोने से चमकती त्वचा लगाएं निरमा पाउडर। अब देखो, सोने से चमकती त्वचा के लिए सबसे पहला काम क्या करना है, सबसे पहला काम ये करना है, जंक, बहुत ज़्यादा ऑयली और जितना भी फास्ट फूड है उसको बंद कर दो। हम यकीन मानो क्या होता है कि ये जो जितना भी तुम जंक आइटम खाते हो, जितना भी तुम फास्ट फूड खाते हो, इसको तुम जिसके इसकी जो कैलोरीज आ रही हैं, मान लो 200 कैलोरीज की तुमने पिज्ज़ा की एक स्लाइस खाई, तुम 200 कैलोरीज बर्न तो कर लोगे, लेकिन ये जो 200 कैलोरीज है तुम्हारी, ये 200 कैलोरीज सिर्फ कैलोरीज दे के नहीं गई तुम्हारी बॉडी, तुम्हारी बॉडी को अंदर से ख़त्म करके गई है, ठीक है। तो सबसे पहला काम, जितना भी फास्ट फूड है वो बंद करो। तुम्हारी बॉडी से अंदर से इतना ज़्यादा ये रेडिएशन पैदा कर देता है जिससे कि स्किन हमारी सेल्स अंदर से डैमेज होने लगती हैं, जिससे कि जो इनका देखो अपनी स्किन में एक नेचुरल एक ऑयल होता है, ठीक है, वो ऑयल मॉइस्चराइजर प्रदान करता है हम लोगों को, ठीक है। एक अंदरूनी एक जो आ, क्या कहते हैं, ब्लड जो तुम्हारा साफ होता है ना, तो चेहरे पे वो चीज़ें दिखती हैं, बॉडी में वो चीज़ दिखती है, एक अलग निखार आता है, ठीक है। लेकिन जब फास्ट फूड ज़्यादा खाते हो तो यही निखार वो खींच लेता है, क्योंकि गंदगी दे देता है तुम्हें अंदर से। तो पहली चीज़ तो यही है भैया, ऑयली फूड, जंक फूड थोड़ा सा कम करो। दूसरा जो है वो है वाइट, वाइट पॉइजन, जिसको वाइट पॉइजन बोलते हैं। देखो अब इसमें क्या आता है, इसमें आता है मैदा आता है, और आती है चीनी, और आता है एक्सेस में सफ़ेद नमक। कुछ लोग आदत होती है ना कि बहुत नमक खाते हैं, तो मैदा, चीनी और बहुत ज़्यादा नमक। नमक स्वादानुसार चलता है, बढ़िया है, लेकिन कुछ लोगों को आदत होती है अलग से हर चीज़ में डालने की, उनकी बात कर रहे हैं। अब मैदा तो तुम कंप्लीटली अवॉइड कर सकते हो, चीनी का देखो हम मान सकते हैं उन्नीस बीस चल सकता है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि मतलब हम लोग मैदा छोड़ सकते लेकिन चीनी नहीं छोड़ सकते। क्यों? क्योंकि चाय बिना चीनी के अच्छी नहीं लगती है। तो चाय में थोड़ी बहुत चीनी, चीनी कम है, चीनी कम है, थोड़ी थोड़ी मुझ में है कम, याली चीनी थोड़ी सी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। अच्छा वो अब नौटंकी नहीं करेंगे, अब डायरेक्ट वीडियो, ठीक है। तो सफ़ेद जितनी भी चीज़ें हैं इनको थोड़ा सा तुम अवॉइड करोगे तुम्हारी सेहत के लिए बढ़िया रहेगा। और इनकी जगह, इनकी जगह कोई अल्टरनेटिव लेने की जरूरत नहीं है। अपने घरों में जितना भी, अब खजूर है वो भी मीठा होता है, किसी चीज़ में चाय के अलावा अगर कुछ बना रहे हो, जूस बना रहे हो, सेक बना रहे हो, उसमें वो डाल दो तो नेचुरल शुगर तो तुम्हें मिल गई। ये वाइट शुगर क्या होता है, इसको रिफाइंड किया जाता है, ये रिफाइंड होती नहीं है, क्योंकि जो भी फूड तुम नेचुरल फॉर्म में खा रहे हो वो बेस्ट है तुम्हारे लिए। जिसके अंदर कुछ केमिकल डाल के उसकी इंप्योरिटीज को हटाया जा रहा है वो तुम्हारे लिए खतरनाक हो चुकी है। जैसे कि गुड़ है, अब तो गुड़ भी शुद्ध नहीं रहा क्योंकि उसको भी शुद्ध किया जाता है। गुड़ जो ओरिजिनल गुड़ होता है उसमें भी गंदगी हटाने के लिए केमिकल्स डाले जाते हैं। तो केमिकल जहाँ मिक्स हो गया बॉडी में तुम्हारी वो नहीं ले पाएगी तुम्हारी बॉडी, और जिससे कि तुम्हारी स्किन में डलनेस एक आ जाएगी, समय से पहले बुढ़ा जाओगे तुम, ठीक है। दो चीज़ें हो गई। तीसरी चीज़, तीसरी चीज़ ये है कि मोबाइल का रेडिएशन। अब ये चीज़ें लोगों को लगता है कि किसी काम की नहीं है, ठीक है, लोगों को लगता है कि ये इसमें क्या लॉजिक है, मोबाइल के बारे में कभी डिटेल में बताएंगे तब तुम्हारी आंखें देखना कैसी हो जाएंगी। तो मोबाइल का इस्तेमाल जब तुम ज़्यादा करते हो तो इसका जो स्किन का रेडिएशन होता है वो भी हमारी स्किन सेल्स को डैमेज करता है। और इसके ऊपर हम नहीं बोल रहे हैं, इसके ऊपर बहुत सारी रिसर्चेज हैं ऑलरेडी मार्केट में पब्लिश है, आप जाके पढ़ सकते हो। हम एक दो का तो डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे देंगे। ये रेडिएशन जो होता है हमारी बॉडी के लिए बहुत एक्सट्रीम लेवल पे हार्मफुल है। तो इसलिए मोबाइल फ़ोन का यूज़, देखो मोबाइल फ़ोन अब ये तो नहीं हो सकता है बंद कर दोगे, मोबाइल फ़ोन तो अपना एक धर्मपत्नी बन गई दूसरी, तो उसका साथ तो तुम छोड़ नहीं सकते हो। तो मोबाइल फ़ोन को छोड़ने के लिए नहीं कह रहे हैं हम, बस उसकी यूजेज टाइमिंग को कम करने की बात यहाँ पे आपसे करना चाह रहे हैं, ठीक है। चौथी बात, वेजिटेबल्स, रॉ वेजिटेबल्स। अब रॉ का मतलब यहाँ पे मेरा ये नहीं है, रॉ दो तरीके से बात हो जाती है। मेरे पास, मेरे पास यहाँ ये कहने का मतलब ये नहीं कि रॉ वेजिटेबल्स कच्ची मूली हो गाजर खा डालो, नहीं। रॉ का मतलब ये होता है उनको बहुत पकाने की जरूरत नहीं है, 20 से 25% पकाना है, दैट्स इट. अब इसको चाहे तुम सब्जी में बनाओ, बॉयल करो, जो कुछ कर रहा है, 25% से ऊपर इसको नहीं पकाना है। तो क्या हो गया अगला, अगला क्या हो गया, हाँ वेजिटेबल्स, क्लियर है बात। चलो आखिरी बात जो हम तुमसे करना चाहते हैं, आखिरी बात, देखो क्या होता है कि हर चीज़ तो तुम कर लोगे, लेकिन बहुत सी ऐसी चीज़ें होती है जैसे डर्ट, डर्ट होती है कि डस्ट होती है, डस्ट होती है जहाँ तक जो होती है हमें कमेंट करके बताना। तो जो ये चेहरे पे लगती है तो इसको हटाने के लिए हमें कुछ ना कुछ केमिकल्स, केमिकल्स के बिना जो प्रोडक्ट आते हैं फेस वॉश, उनकी ज़रूरत पड़ेगी। तो कोई भी एक फेस वॉश ऐसा देखो जिसमें केमिकल्स ना हो, तुम्हारी स्किन फ्रेंडली हो, तुम्हारी स्किन के लिए फ्रेंडली हो, वो तुम ले लो और उससे बस एक बार फेस वॉश करने की ज़रूरत है। उसके बाद चाहे तुम नारियल का तेल लगा लो मुँह में, चाहे तुम कुछ लगा लो थोड़ी बहुत क्रीम जिससे कि थोड़ी सी वो लेयर बनी रहे, बस। इसके अलावा यकीन मानो कुछ करने की जरूरत नहीं है। आखिरी एक काम और बता दे रहे हैं, प्लेंटी ऑफ वाटर।
plenty of water, मतलब कि पानी की कमी मत होने दो, क्योंकि पानी जो है बॉडी को, बॉडी से बैड टॉक्सिन्स को यूरिन के थ्रू निकाल देगा, जिससे कि ब्लड भी प्योरीफाई बना रहेगा, अपनी स्किन जवान रहेगी और तुम दिखोगे एकदम किसकी तरीके, अच्छा चलो किसी की भी तरीके देखो। आज की वीडियो को यही हम समाप्त कर रहे हैं, वरना हम घंटे भर चिल्लाते रहेंगे इसे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।